रुको रुको दोस्तों, आज मैं कुछ नया वीडियो बनाने वाला हूं। जैसे आपको पता है हर रोज मैं Vlogs वगैरह बनाता हूं, बट अभी हालांकि मैंने iPhone 13 Pro Max लिया है, तो मैंने सोचा कि new zealand में और इंडिया में प्राइस में क्या डिफरेंट होता है ये भी आपको इसी वीडियो में दिखा देता हूं मैं। तो चलिए मेरी लैपटॉप के स्क्रीन पर और वहां पर जाके मैं आपको दिखाता हूँ कि ये यहाँ पे कितने का मिलता है और इंडिया में कितने का मिलता है। Let's go.
Okay guys, तो अभी हम लोग आ चुके हैं हमारे लैपटॉप की स्क्रीन पर, जहां पर मैंने ऑलरेडी नोइंग लिविंग करके जो शॉप है उसकी वेबसाइट ओपन करके रखी है। उसका रीज़न ये है कि ये लोग प्राइस प्रॉमिस देते हैं। प्राइस प्रॉमिस जो यहाँ पर आप देख रहे हो उसका मतलब ये हुआ कि इससे सस्ती चीज़ अगर आपको कहीं और पे मिलते हैं, फॉर एग्जांपल यही आईफोन है और कोई दूसरे शॉप पर ये आईफोन अगर आपको 2000 में मिलता है तो नोइंग लिविंग भी आपको 2000 में देगा, यानी कि सबसे सस्ता प्राइस नोइंग लिविंग ही देता है। तो अभी हम लोग देखते हैं जो मैंने आईफोन लिया है वो नोइंग लिविंग से ही लिया है और मैंने लिया था 2199 और जो कि टू फिफ्टी सिक्स जी बी है, iPhone 13 Pro Max ही है और ग्रेफाइट कलर ही है। और अभी इसकी प्राइस हम लोग देखते हैं एप्पल की वेबसाइट पर। एप्पल की वेबसाइट पर अगर हम लोग देखें तो सबसे पहले ये रहा एप्पल इंडिया, ये एप्पल इंडिया की वेबसाइट है और बाइंग iPhone 13 Pro यहाँ पे लिखा है। बट यहाँ से मैंने iPhone 13 Pro Max को सिलेक्ट किया है और उसकी प्राइस टू फिफ्टी सिक्स जी बी की प्राइस है एक लाख चालीस हज़ार में, बस सौ रुपये कम है। और अभी इसकी प्राइस थी जो बाईस सौ डॉलर थी, अगर उसको हम लोग new zealand रुपीस में कन्वर्ट करें तो मिल जाता है हमारा एक लाख सात हज़ार से ऊपर नीचे थोड़ा सा, यानी कि एक लाख सात हज़ार समथिंग का मिल जाता है। और यही सेम फ़ोन की प्राइस अगर हम लोग एप्पल की जो यूएस की वाली वेबसाइट है वहाँ पर देखें तो ये है एप्पल डॉट कॉम, यानी कि यूएस वाली। अगर यहाँ पर देखें तो प्राइस आ रही है या वन टाइम पेमेंट है बारह सौ डॉलर की, यानी कि ग्यारह सौ निन्यानवे का पे है। और उसका अगर हम लोग US dollar versus Indian rupees में करते हैं तो सिर्फ 95,000 में ये फ़ोन मिलता है। तो ये प्राइस में इतना डिफरेंट इसलिए होता है क्योंकि इंपोर्ट ड्यूटी लग जाती है। जब एप्पल का फ़ोन यूएस से इंडिया में आता है तो एप्पल ड्यूटी ज़्यादा लगती है, new zealand में जब जाता है तो कम लगती है। और अगर वही फ़ोन यूएस में ही रहता है तो उसके ऊपर कोई भी इंपोर्ट ड्यूटी नहीं लगती है, इसलिए वहाँ पर सबसे सस्ता फ़ोन मिलता है। So thank you very much for watching this video. मैं मिलता रहूँगा दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, see you.